हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं सुरजीत सिंह। दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे कि हम ज, हमारे जो वीई पंप होते हैं वो उसके डिस्ट्रीब्यूटर पंप, उसके timing लॉक कैसे करें उसके बारे में बात करेंगे। तो ये हमारा rotary pump था, तो उसकी timing कितनी करनी है, कैसे करनी है, तो उसके बारे में बात करेंगे। तो देखिए चार्ट में इन्होंने दे रखा है जो timing plunger stroke in M M, देखिए यहाँ क्लॉकवाइज में दे रखे हैं इन्होंने। तो इसके हिसाब से हम जीरो पॉइंट चार दे रखी है जो उसकी timing, timing है। तो डी होल्डर पे हम इसको चेक करेंगे और कितना रखना, जीरो चार तो कुछ भी नहीं होता, जीरो चार का मतलब होता क्या होता है वो पूरा बात करेंगे। और डी होल्डर पे इसको लो करेंगे हम। उसके लिए क्या करना है, देखिए हमने मशीन से पंप कैलिब्रेट कर दिया है। उसके बाद हम इसको डी पे लेके आएंगे। देखिए अब सी पे कर रहा है और जैसे डी पे करेगा वहाँ पे फायरिंग के लिए तैयार हो जाएगा। देखिए ये फायरिंग करने के लिए तैयार है। उसके बाद हम जो हमारा स्क्रू प्लग का बारह नंबर का नट लगा हुआ है उसको खोलेंगे और यहाँ पे timing गेज लगाएंगे। और जित-, जितना भी चार्ट में दे रखा है, कोई भी पंप का जितना भी चार्ट में दे रखा है उसके हिसाब से हम इसको timing लो करेंगे। तो हमारी ये गेज है timing लो करने की, तो हम इसको यहाँ पे लगा लेंगे। जो उसका स्क्रू प्लग है उसमें गेज को फिट कर लेंगे। जितने भी जो भी होल्डर पे दे रखा है, ये पंप डी होल्डर पे होता है तो डी पे करेंगे, कोई ए पे होता है, कोई बी पे होता है। तो आप अपने हिसाब से चार्ट के हिसाब से इसको ऐसे लॉक कर सकते हो। तो पहले इसको जब हम जीरो सेट करेंगे, जीरो सेट कैसे करनी है, आपने व्हील को घुमाना है और सुई को जीरो पे सेट कर लेना है। देखिए जहाँ पे जीरो जीरो होएगा, सुई रुक रही है आके, वहाँ पे हमको इसको जीरो पे सेट कर लेना है। हम इसको जीरो पे सेट कर लेते हैं। देखिए हमने इसको जीरो पे सेट कर लिया है। देखिए इस तरह आप जीरो पे सेट कर ले, पहले हमने इसको जीरो पे सेट कर लिया है। अब उसने जो चार्ट में दे रखा है जीरो चार दे रखा है, तो हम जीरो चार का मतलब जीरो चालीस करेंगे। चार तो कुछ भी नहीं होएगा, अगर हम लो करेंगे तो हम जीरो चालीस पे लेके जाएंगे इसको। तो यहाँ पे जीरो चालीस आ जाएगा। हमने पूरा चक्कर नहीं देना, अगर पूरा चक्कर देंगे तो एक सौ चालीस पे आएगा, फिर हमने ओनली चालीस पे करना है। देखिए जीरो दस बीस तीस और चालीस भी आ गया। देखिए यहाँ पे हम इसको लो कर देंगे और जो ड्राइव शाफ्ट पे नट लगा हुआ साइड में बॉडी के, ये नट को हम टाइट कर देंगे स्पैनर वगैरह से, किसी भी चीज़ से। और बाद में हम चेक भी करेंगे कि हमारा पंप है जो timing लॉक हुआ है कि नहीं सही, उसको चेक कैसे करेंगे, तो वीडियो के अंत तक बने रहें। और दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, कमेंट करें और चैनल को subscribe करें। तो दोस्तों हमने इसको लॉक कर दिया। देखिए हमारी जो सुई है, गेज है, वहाँ पे रुक गई जहाँ पे हमने इसको लॉक किया। अब इसको चेक करेंगे कि हमारा पंप है जो लॉक हुआ है कि नहीं, उसको कैसे चेक करना है, वीडियो में बने रहे। और हम जो स्क्रू है हमने खोला था उसको अच्छी तरह टाइट कर देंगे, बारह नंबर से इसको अच्छी तरह टाइट कर देंगे। उसके बाद हम चेक करेंगे कि हमारा पंप डी होल्डर पे लॉक हुआ है कि नहीं। उसके लिए क्या करना है, हम पंप मशीन से उतार लेते हैं। तो दोस्तों हमने पंप को मशीन से उतार लिया है, इसकी जो कपलिन है उसको खोल लेते हैं।
हमारी जो कपलिन लगी हुई है उसको खोल लेते हैं और चेक करेंगे कि हमारे जो pump timing लॉक किया डी होल्डर पे हुआ है कि नहीं। उसके लिए क्या क्या चेक करना हमने तो बताते हैं, वीडियो को थोड़ा बने रहें। इसकी कपलिन खोल लेते हैं फिर बताते हैं आपको। तो हम इसकी पहले कपलिन खोल लेते हैं। तो दोस्तों इसकी हमने कपलिन खोली है और देखिए जो हमारी जहाँ पे कटर लगी होती है वो होल्डर के सामने आ जाती है और बॉडी पे जो निशान लगा होता है उसके सामने आ जाती है, डी होल्डर के सामने आ जाती है कटर। तो इस तरह आप पंप को लो कर सकते हो।